स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम लोग B Ed second year C nine subject code के अंतर्गत यूजेज ऑफ NPC के बारे में डिस्कशन करेंगे। इससे पहले के प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था NPC क्या है, NPC का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, उसका गणितीय इक्वेशन क्या है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, उसके क्या क्या विशेषताएं हैं। आज उसी कड़ी में देखेंगे NPC के क्या क्या यूज हैं, गणितीय फॉर्म में हम उस या नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व को कैसे यूज करके कैसे अपने प्रश्नों को हल करते हैं, कैसे समझते हैं, उसको देखने का प्रयास करते हैं। जैसे कहा जाता है कि NPC का उपयोग अधिकांश मनोविज्ञान के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, समाजशास्त्र के क्षेत्र में अधिक समान अधिक से अधिक प्रायिकता कर्व के रूप में, वितरण के रूप में किया गया है। जहाँ पे अधिक अंक देने की बात कही, अधिक स्कोर रहते हैं, तो वहाँ पे इसका उपयोग अधिकांश सामान्य रूप से किया जाता है। लेकिन मापन एवं मूल्यांकन के क्षेत्र में NPC वक्र का उपयोग अत्यंत ही महत्व हो जाता है, अत्यंत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। एक अध्यापक के लिए NPC वक्र का उपयोग अपनी व्यवहारिक समस्याओं के समाधान के लिए कर सकते हैं, या किसी चर पर प्राप्तांकों को वितरण को सामान्य प्रायिकता वितरण के रूप में स्वीकार करे तो NPC वक्र की सहायता से निम्नलिखित समस्याओं को समाधान किए कर सकता है एक शिक्षक। जैसे किसी प्राप्तांक से अधिक या कम अंक प्राप्त करने वाले व्यक्तियों की संख्या। हम ये कहते हैं कि ये हमारा इक्वेशंस, हमारा कर्व NPC फॉलो कर रहा है, उस वक्र के कम उस वक्र में किसी एक स्कोर से कम या उसी स्कोर से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, व्यक्तियों की संख्या कितनी है, उसे ज्ञात करने के लिए हम NPC का उपयोग कैसे करेंगे। Number of individual getting score above or below or given score. कोई भी स्कोर हमको दिया रहेगा, उस स्कोर से गिवन या बिलो हम कैसे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज्ञात करेंगे, उसके फाइंड करेंगे। यहाँ पे इसका यूज समझेंगे। ये एक प्रकार से प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को समझते हैं। इसी प्रॉब्लम के आधार पर हम इस बात का पता लगाएंगे किसी एक अंक से कम या किसी एक अंक से अधिक स्कोर प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की स्टूडेंट की संख्या कैसे निकाली जाएगी। यहाँ पे जो हमारे पास एग्जाम्पल है, उस एग्जाम्पल को समझते हैं। चार सौ छात्रों के एक समूह पर गणित अचीवमेंट परीक्षण किया गया, मैथमेटिकल अचीवमेंट टेस्ट हुआ है, जिसका मीन वैल्यू साठ है और स्टैंडर्ड डेविएशन बारह है। यहाँ पर इतने बड़े क्वेश्चन में केवल समझने वाली बात क्या है, मीन साठ है और स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, बारह। इस अचीवमेंट टेस्ट के जो प्राप्तांक वितरण हमको मिले वो NPC को फॉलो कर रहे हैं। आपका क्वेश्चन क्या दिया गया कि इतने बड़े प्राप्तांक में मानक विचलन साठ है, सिक्सटी, और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, ट्वेल्व है, और एस डी। और ये कहा गया कि ये जो स्कोर्स मिले हैं स्टूडेंट्स विद्यार्थियों के, ये स्टूडेंट्स के स्कोर NPC को फॉलो कर रहे हैं, तो आपको फाइंड करना है क्या सत्तर कितने छात्रों ने सत्तर से अधिक अंक प्राप्त किए, कितने नेक्स्ट कितने छात्रों ने पैंतीस से अधिक अंक ज्ञात किए, कितने स्टूडेंट्स ने पैंसठ से कम अंक प्राप्त किए, या कितने कैंडिडेट्स फोर्टी अंक से कम ज्ञात किए। इस प्रकार के प्रॉब्लम्स आएंगे। इस प्रकार के प्रॉब्लम्स को हम कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, समझने का प्रयास करते हैं। उपरोक्त डाटा में समझने वाली बात यह है, केवल तीन ही बात को आप स्वीकार करेंगे। क्या तीन ही बात को आप याद करेंगे? उपरोक्त डाटा में जो तीनों बात समझने योग्य हैं वो ये हैं कि इसमें ये मेन वैल्यू है, ये NPC फॉलो कर रहा है, ये स्कोर है, क्या टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट, ठीक, ये मानक विचलन, ये स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन मध्यमान, स्टैंडर्ड डेविएशन मानक विचलन, स्टैंडर्ड डेविएशन और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, ये तीन बात आप ध्यान दीजिए। और स्कोर में चाहे जो चाहे सेवेंटी से लेस, सेवेंटी से नाइन, सेवेंटी से अधिक, थर्टी फाइव से अधिक, सेवेंटी फाइव से लेस, सिक्सटी फाइव से लेस और फोर्टी से लेस नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हमको फाइंड करने हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहले क्वेश्चन को समझते हैं। पहली बात को ये समझते हैं कि सत्तर से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या जो NPC को फॉलो कर रहा है। जब हम ये बात याद करेंगे सत्तर अंक से अधिक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या और जो हमारा डाटा है NPC फॉलो कर रहा है, तो हमारे पास दो स्कोर सामने आएंगे। क्या ये फार्मूला आप याद कीजिए कर लीजिए। जब हम कोई यक्स का मतलब कोई स्कोर और सिग्मा का मान, सिग्मा के मान में हम उस स्कोर में सिग्मा का मान ढूंढेंगे कितना सिग्मा वैल्यू है। क्यों? क्योंकि हमारा जो NPC वक्र ये बना हुआ है ये minus one sigma, minus two sigma, minus three sigma पे है, plus one sigma, plus two sigma, plus three sigma पे डिपेंडेंट है। तो इस क्षेत्र में हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि इसका मानक विचलन क्या है या इसका सिग्मा यक्स का सिग्मा मान कितना है, उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। अब देखिए स्कोर कितना है, सत्तर। सत्तर से अधिक अंक प्राप्त करने की बात कर रहा है, तो यक्स की वैल्यू क्या हो गई, सेवेंटी हो गई। यहाँ पे यक्स की वैल्यू जो हम सिग्मा में निकालते हैं तो x minus m upon sigma, ये फार्मूला है, ये वाला फार्मूला कौन सा, ये वाला फार्मूला का उपयोग करेंगे। यक्स की वैल्यू सेवेंटी, एम की वैल्यू सिक्सटी, एस डी की वैल्यू बारह, सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस अपान ट्वेल्व। ये कैंसिल आउट हुआ, इसका मतलब टेन अपॉन ट्वेल्व तो वन से लेस ही आएगा। एग्जैक्ट वैल्यू जो सॉल्व किया गया near about zero point eight eight दिया गया। यहाँ पे जो ये सेवेंटी पॉइंट फाइव से अधिक दिया गया, ये समझने वाली बात है कि यहाँ पे सेवेंटी फाइव क्यों दिया गया। देखिए, जब हम मीडियन सॉल्व करते थे या मीन सॉल्व करते थे तो एग्जैक्ट लोअर लिमिट होता था, एग्जैक्ट अपर लिमिट होता था। तो जब यहाँ स्कोर से अधिक देने की बात आएगी, मतलब सत्तर अंक से अधिक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या, तो सत्तर में क्या करेंगे, हाफ प्लस कर देंगे। अभी ये कहा गया होता कि थर्टी फाइव या सेवेंटी फाइव से कम प्राप्त करने वाले स्टूडेंट की संख्या ज्ञात करना है, तो यहाँ पे आधा कम कर देते, हाफ माइनस पॉइंट फाइव कम कर देते तो सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव हो जाता। अधिक होने के कारण सेवेंटी फाइव पॉइंट, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आपकी एग्जैक्ट वैल्यू ये आ जाएगी जीरो पॉइंट एट एट। अब zero point eight eight sigma value आई है, इसको हम NPC का जो कर्व के चार्ट है, डाई सारणी है, टेबल से इसकी वैल्यू निकालने का प्रयास करेंगे। इसकी जो टेबल वैल्यू है इसको आप लोग शॉर्ट स्क्रीन कर लेंगे। इसको हम एक बार शॉर्ट फॉर्म में बना दे रहे हैं, इस बात को आप ज़रूर फॉलो कर, कर लेंगे। ये आप पहले ये वाले अपेंडिक्स को आप कॉपी कर लीजिए, शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिए। अब जब इस, इस यहाँ से समझते हैं, हमें जो सिग्मा की वैल्यू मिली हुई थी, शॉर्ट स्क्रीन हो गया होगा, हमें जो सिग्मा की वैल्यू मिली हुई है एक्स का मान सिग्मा में zero point eight eight sigma, ये नहीं मिला जीरो पॉइंट एट एट। अब हम जेड के वैल्यू में जीरो पॉइंट एट ढूंढेंगे और इस वैल्यू में zero point eight zero point zero eight को ढूंढने का प्रयास करेंगे। तो जब हम लाग टेबल में थोड़ा इसको जूम करते हैं समझने के लिए, ये देखिए थोड़ा इस फॉर्म फ्रंट में आया, ये देखिए। अब देखिए जब हम इसको यहाँ ढूंढते हैं तो जीरो पॉइंट एट ये और जीरो पॉइंट जीरो एट ये, तीन दोनों का मीटिंग पॉइंट कहाँ मिल रहा है, अर्थात ये वैल्यू, ये वैल्यू मिल रहा है मतलब point three one zero six. अब जो zero point zero zero point eight eight sigma value आई हुई है, उस सिग्मा वैल्यू से जब हम लाग टेबल में देखेंगे पॉइंट थ्री सिक्स वन, इसको परसेंटेज में मल्टीप्लाई कर देंगे तो thirty one point zero six percent हो जाएगा।
ये हम प्रायिकता कर्व को जो क्षेत्रफल निकाल रहे होते हैं उसका रेशियो फाइंड करने के लिए फार्मूला था। अब इस आधार से, इस आधार पे हम इसकी वैल्यू पा गए, sigma zero point eight eight की वैल्यू क्या आ जाए आ गई, इसकी वैल्यू आ गई point three three one six. इसको जब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो thirty three point one six. अब जब thirty three point eight six आया और सिग्मा की वैल्यू आई, अब आप लाग टेबल को थोड़ा जूम करेंगे और समझेंगे। ये देखिए वन सिग्मा की वैल्यू नियर अबाउट यहाँ पड़ेगी, ये इस कॉलम में यहाँ वन सिग्मा से कम है, इसका मतलब इसकी value zero point eight eight ये है, इसकी वैल्यू ये ये तो क्या thirty three point one six ऐसा कुछ था। अब समझने वाली बात यह है, हमें ये ज्ञात करना है सेवेंटी से अधिक, मीन वैल्यू सिक्सटी है, इसका डेविएशन पहला सत्तर होता ना, ट्वेल्व सेवेंटी टू होता, पहले सिग्मा का मान सेवन, यदि मीन वैल्यू थर्टी से और डेविएशन ट्वेल्व से ज्ञात किया जाए तो पहले सिग्मा का मान ये वाला सेवेंटी टू होता, लेकिन स्कोर सेवेंटी है, इसकी लेस है और कहा है सेवेंटी से अधिक, अर्थात हमें इस एरिया के नंबर ऑफ स्टूडेंट को फाइंड करना है। हमें ये भी पता है कि N P C सिमेट्री होता है, N P C सिमेट्री होता है तो इस वैल्यू को क्या करेंगे, इस वैल्यू को हम fifty minus thirty three point one six कर देंगे। अब फिफ्टी में से जब thirty three point one six subtract करेंगे तो हमें ये वाली एरिया कर्व आ जाएगी। अब इसकी जो वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन पॉइंट एट फोर ना, सिक्सटीन पॉइंट एट फोर, इसको नियर अबाउट सेवनटीन परसेंट मान जाएंगे ना। Thirty one thirty one point something था, हम गलत सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, इसकी वैल्यू जो लाग टेबल से हम लोग सॉल्व किए देखे थे thirty one point zero six था, हम इसके परसेंट में चेंज किया, इसकी value eighteen point nine four आई, इसकी इसका मतलब नाइनटीन परसेंट मान लिया जाए। अब जब ये पता हो गया कि ये नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो सत्तर से अधिक स्कोर को गेन किए हुए हैं ये वाला एरिया, तो टोटल स्टूडेंट कितने हैं, four hundred multiplied by nineteen upon hundred, solve कर जाएंगे, नाइन फोर जा seventy six, seventy six candidates ऐसे हैं जो सेवेंटी से अधिक स्कोर किए हुए हैं। अभी ये कह दें कि थर्टी फाइव से स्कोर से अधिक, तो क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू थर्टी फाइव से अधिक हुआ है, थर्टी फाइव से अधिक हुआ है, इसकी वैल्यू वही हो जाएगी thirty point five five minus क्या था सिक्सटी अपान क्या है ट्वेल्व, सॉल्व करेंगे माइनस फिफ्टी, इसकी वैल्यू सिक्सटी तो five point something five point five five करके ना, five point five five upon twelve, इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इसकी वैल्यू जो आएगी हम लाग टेबल में देखेंगे, इस लाग इस लागारिथमिक टेबल से डेसिमल के टू डिजिट तक सॉल्व करेंगे, एक डिजिट का मान यहाँ से देखेंगे जेड स्कोर में, दूसरा डिजिट का मान यहाँ से देखेंगे। जैसे सॉल्व करने पे हमारी वैल्यू आ गई zero point one six, zero point one ये सिक्स ये। अब इसको सॉल्व करेंगे अर्थात ये वाला column zero point six three six हमारा वैल्यू आई, सबका मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स परसेंट ऐसा आएगा। लेकिन इसमें सिक्स परसेंट नहीं, जब सेवेंटी स्कोर पे सेवेंटी से एटीन परसेंट नियर अबाउट आया हुआ था, इसका मतलब कि सेवेंटी सिक्स स्टूडेंट थे, तो जाहिर सी बात है कम स्कोर पे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स और अधिक हुए होंगे, तो near about thirty four thirty five percent आएंगे। इस आधार पे आप इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। हम इसी का एक टाइप लगा एक क्वेश्चन लगाएंगे जिसमें यह दिया गया हो कि इससे कम स्कोर, जैसे यह दिया गया फोर्टी से कम अंक, ये आप सॉल्व कितना भी कोई भी अंक होगा, जैसे सेवेंटी हमने सॉल्व किया, आप फोर्टी फाइव सॉल्व कर दीजिए, थर्टी सॉल्व कर दीजिए, सेवेंटी टू सॉल्व कर दीजिए, एटी फाइव फाइंड कर लीजिए, नाइन्टी से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करिए, कुछ भी कर सकते हैं। हम लेस भी आते हैं, फोर्टी से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या। आप जब फोर्टी से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या की बात करेंगे या निकालने की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, फोर्टी में हाफ कम कर देंगे तो हो जाएगा thirty nine point five minus sixty, इसकी मीन वैल्यू है अपान ट्वेल्व। इसकी वैल्यू सॉल्व करेंगे, जो भी वैल्यू आएगी फोर्टी ट्वेंटी है, फोर्टी ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी वन पॉइंट नहीं twenty twenty point five twenty point five upon twelve, इसको सॉल्व करेंगे two point something value minus value आएगी। इसका मतलब इसकी जो माइनस वैल्यू आई, जो सिग्मा की वैल्यू आएगी, अनुमान लगा के बताना, जो सिग्मा की वैल्यू आएगी यक्स का मान सिग्मा में, ये वैल्यू जो आएगी minus one minus sorry minus one point eight है four six four six four ऐसा समथिंग करके आएगी। मान लेते हैं इसकी value minus one point six four sigma आ गई। माइनस कहने का मतलब केवल इतना ही, यह NPC की लेफ्ट साइड का वक्र बना रहा है। अब NPC की लेफ्ट साइड का जो वक्र बना रहा है, मीन वैल्यू जब सिक्सटी है, सिक्सटी से लेस है, अच्छा माइनस साइन का वैल्यू यहाँ से ही समझ लेते हैं। जब माइनस की बात आएगी तो ये सिक्सटी है, सिक्सटी से जब स्कोर फिफ्टी आएगा, सिक्स फोर्टी आएगा, थर्टी आएगा, तो ये माइनस साइन जाएगा। सिक्सटी से एबव जाएंगे, सेवेंटी जाएंगे, एट्टी जाएंगे या नाइन्टी स्कोर पे जाएंगे थ्री सिग्मा तक, ये दस दस का डिफरेंस मान करके ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे सिग्मा की value minus one point six four percent आया हुआ है, फोर सिग्मा आया हुआ है। इसका केवल इतना ही तात्पर्य है, ये हमारा मीन वैल्यू से लेफ्ट साइड की कंडीशन की बात, राइट साइड कंडीशन की बात कर रहा है। अब मान लेते हैं one point six four value आई हुई है, तो लॉग टेबल में कैसे चेक करते हैं, लॉग टेबल खोलते हैं, लॉग टेबल में वन पॉइंट सिक्स थ्री ये साल देखते हैं, लॉग टेबल में वन पॉइंट सिक्स थोड़ा ऊपर करते जूम करते हैं, साल्ट करते हैं, लाख टेबल में वन पॉइंट सिक्स को ढूंढते हैं। ये देखिए लाख टेबल में जब वन पॉइंट सिक्स को ढूंढेंगे तो ये था one point six multi six six ही आया हुआ है। वन पॉइंट सिक्स ये ये वैल्यू क्या four point four five one five, इसका मतलब टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो forty five point one five percent आ जाएगा। Forty five point one five percent student ने उससे कम स्कोर किया हुआ है। अब जब forty five point something student ने वन फोर फाइव स्टूडेंट ने उससे कम स्कोर किया हुआ है तो हमें ये पता है ये वैल्यू यहाँ पे जा रही है, इससे कम स्कोर की बात किया हुआ है। ये वैल्यू जो आई यहाँ से आई, तो हम क्या करेंगे, फिफ्टी माइनस क्या कर देंगे फोर्टीन पॉइंट वन फाइव, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी four point eight five. Four four point जब एट फाइव इसकी वैल्यू आई तो इसका नियर अबाउट फाइव परसेंट मान लेते हैं। फाइव परसेंट किसका फाइव परसेंट, पूरे फोर्टी स्टूडेंट का, चार सौ स्टूडेंट का, चार सौ का पाँच परसेंट, चार सौ का पाँच परसेंट जब निकाल जाएंगे तो फाइव टू या ट्वेंटी, ट्वेंटी स्टूडेंट्स ऐसे स्कोर में हैं जो फोर्टी से लेस स्कोर प्राप्त किए हुए। बिल्कुल समझ में आई? इस प्रकार से लगाने का प्रयास करेंगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट यूज में ये समझने का प्रयास करेंगे दो स्कोरों के बीच प्राप्त करने वाले स्टूडेंट की संख्या कैसे, कोई स्कोर कार्ड दिया होगा उस स्कोर के बीच में दो विद्यार्थियों ने कैसे अंक स्कोर किया उसको समझने का प्रयास करेंगे। आज के वीडियो में आज की वीडियो में इतना ही। स्टूडेंट्स आपके लिए सूचना है, आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी करें, अधिक से अधिक मित्रों तक पहुंच सके। Thank you class.